प्रजम कड़े हैं इंडियन SUV के सामने जिसका नाम है मारुटी सुजू की ब्रेज़ा 2016 में लॉंच होई थी और ये 2022 का सेकंड जनरेशन वेरियन्ट आप देख रहे हैं सिर्फ पैट्रोल में आती है रेंज शुरू होती है एक्षव रूम 8 लाक रूपीज से और टॉप मोडली कीमत है 14 लाक रूपीज और ये टॉप मोडल ZXI Plus आप देख रहे हैं 18,300 रूपीज मंथली फीस पर आप ब्रेज़ा को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं आज तक 750,000 से जादा ब्रेज़ा बिग चुकी हैं इंडिया में और ये इंडिया की टॉप 10 बेस्ट सेलिंग कार्स में से एक है ब्रेज़ा एक इटैलियन वर्ड है इसका मतलब होता है ब्रीज या हवा इसका पुराना नाम विटारा ब्रेज़ा था कटिंग एच टेकनोलोजी, कंफर्ट, पर्फॉर्मेंस, सेफटी और कन्विनियन्स फीचर्स का मिक्स है ब्रेज़ा इसके इंडिया में ही एसेमली होती है ट्रेल वोल्ट का स्मार्ट हाइब्रेड या माइल्ड हाइब्रेड सिस्टम है जिसके अंडर आपको मिलेगा आइडल स्टार्ट स्टॉप, ब्रेक एनर्जी रिजन ब्रेशन और एक्सेलरेशन के टाइम टॉर्क एसेस्ट सुजुकी ग्लोबल सी प्लैट्फॉर्मर बनी है ब्रेज़ा जिस पर टोयोटा अर्बन क्रूजर हराइडर भी बनी है बॉनेट पर डिजाइन, वाइपर्स, रूफ रेल्स है, सन रूफ है, शार्क फेन अंटेना इलेक्टर के लिए एडजिस्टेबल आटो फोल्ड आउटसाइड मिरर्स है, टर्न इंडिकेटर और कैमरा के साथ वील आर्च और साइड दोर कलडिंग है, 4 मिटर लेंट है और 1.7 मिटर है आगे कॉल स्प्रिंग के साथ मैकपर्सन स्ट्वर्ट सस्पैंशन मिलेंगे और पीछे कोईल स्प्रिंग के साथ टोरिजियन बीम सस्पेंशन मिलेंगे और यह हैं 16 इंच के प्रिसिजन कट जियोमेट्रिक अलोई वील 16 इंच के स्टील वील्स का भी ऑप्शन है आगे डिस्क बेक्स और पीछे ड्रम बेक्स मिलेंगे यह पर्ल आर्क्टिक वाइट कलर आप देख रहे हैं सिल्वर, ग्रे, ब्लू, खाकी और रेड कलर का भी ऑप्शन है डूल टोन में वाइट और ब्लेक रूफ कलर के ऑप्शन मिलेंगे दो एकसरी थीम्स भी एविलेबल हैं 40,000 रुपीज का टेरस्केप, एडवेंचर कस्टमर्स के लिए और 43,000 रुपीज का मेट्रोस्केप, पैकेज, स्पोर्टी कस्टमर्स के लिए रियर सेंसर, रिफ्लेक्टर, टोहुक, साइड अंडर बॉड़ी क्लैडिंग है एक्जॉस तेल पाइप ब्रेज़ा की बैजिंग, सुजुकी का लोगो, वाइपर वाशर के साथ, स्पोईलर हाई माउंट स्टॉप लैंप और यह हैं LED कॉम्बिनेशन टेल लैंप सुजुकी कनेक्ट है जिसमें आप स्मार्टफोन अप से ही कार के 40 प्लस फीचर्स एक्सेस कर सकते हैं से इमर्जेंसी अलर्ट, ब्रेक्डाउन नॉटिफिकेशन, स्टोलन वेइकल ट्रैकिंग, टोवे अलर्ट, जी ओ फैंसिंग, वैले अलर्ट, रिमोट असी कंट्रोल, रिमोट डोर लॉक, हैड लाइट ओफ, हैजार लाइट्स ओन ओफ, अलार्म ओन ओफ, स्मार्ट वाच कनेक्टिविटी, एमेजन अलेक्सा, ओवर स्पीड अलर्ट, बैटरी स्टेटस, लाइव वाइकल ट्रैकिंग, ड्राइविंग स्कोर, ट्रिप हिस्टरी और बहुत कुछ, एक सीरीज में भी कई ओप्शन्स मिलेंगे, जैसे बंपर एक्स्टेंडर, सीट कवर, वी केर केर, एयर पूरिफायर, वैक्यूम क्लीनर, टायर इंफ्लेटर, स्टेरिंग वील, लॉक, टेशू बॉक्स, फोन चार्जर, जम स्टार्टर, कुशन और बहुत कुछ, तो यहां आपको मिलेगी 328 लेटर की बूट स्पेस, टूल केट, साइड में थोड़ी स्पेस, हु आईए, पीछे का पैसेंजर साइड डोर खोल कर देखते हैं, सिक्स स्पीकर का आरके में ही सराउंड सेंस साउंड सिस्टम मिलेगा, ब्रेज़ा में, फैबरिक फिनिश, पाव विंडो का बटन, बॉटर होल्डर, स्पीकर, और यह है डूल टोन ब्लैक और ब्राउन फैब 60-40 स्प्लिट फोल्डिंग रियर सीट्स है, इंबियंट लाइटिंग है, और यह फैबरिक फिनिश, दो एडजस्टेबल हैड रेस्ट, आम रेस्ट पे दो ग्लास होल्डर, पार्सल ट्रे, यहीं उपर लाइट दी गई है, यह पहली मारूती कार है, जिसमें सन्रूफ आई है, सीट के बीछे पॉकेट्स मिलेंगी, टाइप A और C फास्ट चारजिंग पोर्ट्स है, दो एसी वेंड, एसे मेट्रिक, रैपराउंड ड्राइवर सेंट्रिक इंटीर डिजाइन थीम है, फ्रंट फुट्वेल इलुमिनेशन है, हैंडल बार हुक, आईए, ड्राइवर साइड दोर खोल कर देखते हैं, ड्राइवर साइड आटो अप डाउन पावर विंडो मिलेगी, फैबरिक फिनिश, पावर विंडो की कंट्रोल, डोर लोकन लोकनने का बटन, और व्यम के कंट्रोल, बाटल होल्डर काफी स्पेस, स्पीकर, और ये टायर प्रेश इंफ्मेशन, हाइट अजिस्टिबल ड्राइवर सीट है, आगे शोल्डर हाइट अजिस्टिबल सीट बेल्ट्स में लेंगे, अजिस्टिबल हैड रेस्ट, तेल्ट और टेलेस्कोप एक स्टेरिंग कॉलम है, डूल हॉन, पैदल्स, बोनेट और फ्यूलिट खोलने के लीवर, और यहां से बरेंगे पैट्रोल, और ये हेड़ अप दिस्प्ले, ट्रेक्शन कंट्रोल अफ, 360 व्यू कैमरा, लाइट और आटो स्टाट शॉप के बटन्स, एंजन स्टार्ट स्टाप बटन, AC वेंड, स्लाइडिंग आम रेस्ट है, इसके अंदर भी काफी स्पेस दी गई है, यहां दो ग्लास होल्डर, मैनुल हैंड ब्रेक, और ये हैं 5 स्पीड मैनुल ट्रांस्मिशन, 6 स्पीड आटोमेटिक ट्रांस्मिशन का भी ऑप्शन है, और यह वाइलेस चार्जिंग डिवाइस लेफ्ट अलर्ट सिस्टम के साथ, 12 वोल्ड का पोट, USB पोट, और यह है आटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल AC, डिजिटल डिस्प्ले के साथ, दो AC वेंट और यह है 9 इंच का स्मार्ट प्ले प्रो प्लस टस्क्रीन इंट्रोटेन्मेंट, सपोर्ट करेगा एंड्रोइड आटो, एप्ल कार प्ले, रिमोट कंट्रोल अब, ब्लुटूथ, ओवर दे एर अपडेट, हाई सुजुकी वोइस असिस्टेंट, असिस्टेंट, फम, यस्ब और रडियो, होज थूँम, सथ्क्रप्टिक, स्सिस्टेंट, अम्या सेटंट, अपन्टिवित तक्रप्न, वहिकल इंफो सेटंट, इस्प्ले सेटंट, स्थ्क्राइट, फोन लिंक विक एक्सेस हब वाई फाई एवरेज और यह 360 डिग्री डिग्री कैमरा यह आउटसाइड दिस्प्ले यह रियर कैमरा दिस्प्ले है यह आवरेज रेंज देट ताइम सेटिंग और यह शानदार डैशपोर के फिनिश अवरेज रेंज दिस्प्ले है दिखाएगा स्पीड स्मार्ट हाईब्रिट इन्फरमेशन आर्पीम टाइम हैड़ डिस्प्ले बटन को आप दो सेकिंड तक दबा कर रखेंगे तो यह क्लोस हो जाएगा अवर इसी को दबा कर रखेंगे तो यह उपन हो जाएगा अब डैशपोर्ट पे लेयर डिजाइन कूल्ड ग्लोब बॉक्स है लाइट के साथ पैसंजर साइड वैनिटी मिरर लाइट के साथ आटो डिमिंग रियर वी मिरर संग्लास होल्डर दो रीडिंग लाइट्स है और यह है एलेक्ट्रेक सन रूफ और यह ड्राइवर साइड सन वाइजर और यह है लेधर रैब्ड फ्लैट बॉटम स्टेरिंग वील आटोमेटिक मॉडल में पैडल शिफ्टर्स हाएंगे यह फोन और वोईस कंट्रोल यह इन्फोटेन्मेंट और वॉल्यूम के कंट्रोल सुजुकी का लोगो, ग्रूस कंट्रोल, यह लाइट के कंट्रोल यह वाइपर के कंट्रोल, स्टेरिंग एड्जस्मेंट और यह है इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर 4.2 इंच TFT मल्टिफ्रोमेशन डिस्प्ले के साथ यह दिखाएगा RPM, Coolant Temperature, Fuel Levels, Speed, Average, Range, Outside Temperature, Time, Power Torque और का इन्फोरमेशन बीच में मोटर है, पीछे बैटरी दी गई है ड्राइविंग टाइम आईए बोनेट खोलते हैं और देखते हैं पैट्रोल एंजन तो यह 1500cc इनलाइन, फर्स सिलेंडर, B.A.6, Suzuki K15C Dual Jet, Dual VVT Smart Hybrid Battle Engine लीथियम आयन बैटरी और 2.2 किलो बाट इलेक्ट्रिक मोटर के साथ 101 होर्स पावर है, 136 Nm टॉर्क है 20 का इवरेज मिलेगा मैनूल ट्रांसमिशन में, 19 का इवरेज मिलेगा आटमेटिक ट्रांसमिशन में 48 लिटर के फियूल टैंक है इलेक्ट्रिक मोटर की है 3 होर्स पावर और 6 एम्पेर आर की लीथियम आयन बैटरी है Suzuki का K-Series एंजिन है यह प्रांसमिशन प्रांसमिशन में क्रीशन में क्रीश में क्रीशन प्रांसमिशन में झाल झाल